हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ेंगे My Mother इंग्लिश का चैप्टर नंबर फाइव लिखा गया है APJ Abdul Kalam के द्वारा। इसका करें कंप्लीट क्वेश्चन आंसर्स का आपको बताया जाएगा सॉल्यूशंस, आपको इन डिस्क्राइब किया जाएगा आपको हिंदी में भी। देखिए इंग्लिश Class 08 आपका ये DAV जो है, DAV School का My Mother chapter number five written by APJ Abdul Kalam। यहाँ देखिए आपको डी कहता है read the extracts given below and answer the questions that follow. देखिए यहाँ पे जो है एक्सट्रैक्ट देखिए ऊपर लिखा हुआ है you come to me like heaven's caring arms, I remember the war days when life was challenge and toil, miles to walk hours before sunrise. ये आपका देखिए एक्सट्रैक्ट लिया हुआ है, उसी से देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कहता है हु आर यू, कौन हो, and me in the above lines. देखिए आपका आंसर हो जाएगा you refers करता है यहाँ पे, you refers to the poet's mother, poets की माँ के बारे में बताता है you, and me refers करता है टू the poet, मतलब कई कवि को। कवि कौन है यहाँ पे, पोएट जो हैं वो APJ Abdul Kalam है, उसे रेफर्स करता है। You refers करता है पोएट्स की माँ को एंड मी रेफर्स करता है पोएट को, यानी कि कवि APJ Abdul Kalam को। आइए आते हैं ऑप्शन नंबर बी। तो SB Best Study को चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर आप लोग कर दीजिएगा और नेक्स्ट वीडियो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। अगर आपको देखना है चैप्टर वन टू थ्री फोर का, जाइएगा चैनल के प्लेलिस्ट में लिखा हुआ इंग्लिश Class 08, वहाँ पे आपको हर तरह का वीडियो मिल जाएगा। ऑप्शन बी कहता है question number two B, identify the figure of speech used in the first line and explain. देखिए यहाँ पे जो फर्स्ट लाइन लिखा हुआ है you come to me like heaven's caring arms, ये बताना है इसमें कौन सा फिगर ऑफ स्पीच यूज किया गया है। देखिए जब भी आपको कहीं मिल जाए आपको लाइक एज सो, समझ लीजिएगा वहाँ पे सिमली का यूज किया गया, लाइक लिखा हुआ है यहाँ पे, तो इसमें देखिए आपका सिमली का यूज किया गया है। Simile has been used here the poet compare, तुलना के लिए। अब देखिए इसमें एक्सप्लेन करना है, poet compares his mother's arms, poet जो है ना उसके माँ के आर्म्स को जो है कंपेयर तुलना किया जा रहा है विथ हेवन, हेवन मतलब था स्वर्ग के रूप में, his mother's arms, उसका मदर्स आर्म्स लाइक स्वर्ग टाइप में है। हिम लव्स और प्यार करते और केयर मतलब उसमें सावधान केयर किया जाता है, उसमें देखा जाता है। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर सी कहता है आपका एक्सट्रैक्ट मेंशन टू थिंग, दो चीज़ें को बताना है that made the poet's life difficult. दो चीज लाइफ जो है डिफिकल्ट हो गया था, वो दो कौन कौन सी चीज़ें हैं आपका। देखिए वर्ल्ड वार हो गया एंड ट्रेवलिंग लॉन्ग डिस्टेंस, एक वर्ल्ड वार हुआ था उसमें और बहुत लंबा समय तक ट्रेवलिंग करना पड़ता था, long distances made the poets difficult, उससे क्या हो गया पोएट्स को डिफिकल्ट लगा, बहुत कठिन लगा। आइए क्वेश्चन नंबर डी कहता है आपका Why did the poet have to walk so much early in the morning? कहता है क्यों पोएट जो है जल्दी सुबह उठता था सुबह, ठीक है, वॉक और चलता था। ही हैड टू रीच, कहाँ जाता था? He had to reach his school, आता था अपने स्कूल, ऑन फुट पैदल, एंड कलेक्ट द न्यूज़पेपर, और न्यूज़पेपर क्या जमा करता था, कहाँ से? ऑन द रेलवे स्टेशन से। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Full solution करवाया जा रहा है। आइए तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपका टू का जो है एक्सट्रैक्ट वो हम लोग देखेंगे। देखिए यहाँ पे दिया गया है नेक्स्ट एक्सट्रैक्ट आपका जो है क्या है, All this pain of a young boy, my mother you transformed into pious strength with kneeling and bowing five times. अब क्वेश्चन नंबर एक आता है, who is the young boy? इसमें यंग बॉय कौन है? तो young boy is the poet. Young boy क्या है, इसको ऐसा ऐसे भी कर सकते हैं, the young boy is APJ Abdul Kalam। Poet यहाँ पे कौन है? APJ Abdul Kalam। वही यंग बॉय कौन है? यहाँ यंग, यंग बॉय आपके APJ Abdul Kalam है। आइए क्वेश्चन नंबर बी देखते हैं, What pain is he talking about? किसके बारे में बात किया गया है? He is talking about the pain of his struggle, मतलब कि संघर्ष के बारे में यहाँ पे बात की गई है। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर सी कहता है What was this pain transformed into, how did this transformation take place? What was this, इस पेन के बारे में क्या बताया गया था, transformed into, how did this transformation takes place? Answer हो जाएगा the pain was transformed into strength, ये दिखाता है मजबूती को। It took place because of the poet's mother sincere and dedicated, और समर्पित करता है प्रेयर्स, प्रार्थना के प्रति, वेयर शी आस्क्ड, वो पूछती है for the blessings for the entire family, ताकि वो जो है उसका अच्छा जो फैमिली भी बढ़िया हो और हर तरह से उसको कामयाबी मिले। वो चीज़ यहाँ पे कुछ चेंजिंग आया है। आइए क्वेश्चन नंबर डी और देखिए लास्ट है आपका My Mother चैप्टर का। What do you understand by kneeling and bowing five times? मतलब नीलिंग घुटने बैठना, घुट के बन, एंड बोविंग फाइव टाइम्स, इसका मतलब क्या होता है? देखिए kneeling and bowing five times का मतलब होता है ईच एवरी एक तरीका है ऑफ प्रेइंग टू गॉड, भगवान को प्रार्थना करना इन दी मुस्लिम कस्टम। किसका होता है ये? मुस्लिम का रीति रिवाज है। कितना? फाइव टाइम्स को करना, उसी को कहते हैं नीलिंग एंड बोविंग कहते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, तो सब्सक्राइब कर, कर दोगे और लाइक जरूर कर देना है। चैप्टर My Mother जो चैप्टर आपका जो है फाइव का है इंग्लिश का, DAV School का। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए आपको थैंक यू।